Hello everyone, how are you all. उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आज हम लोग narration लेकर आए हैं। narration जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये देखने को मिलता है डियर स्टूडेंट्स या फ्रेंड्स, ठीक है। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर लीजिए फ्रेंड्स, ताकि आपको जो है डे टू डे अपडेट्स मिलती रहे। तो narration को हम देखेंगे, हिंदी लैंग्वेज में लेकर आई हूँ इसको, ताकि आप आराम से इसको समझ सकें। एज you know, और हमें भी पता है कि आ, हमारे इंडिया में, हमारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश की तरफ मोस्टली लोग हिंदी से ही पढ़े हुए लोग हैं या इंग्लिश से भी पढ़े हुए, तो हमारी मदर टंग तो वैसे भी हिंदी है, तो इसलिए हमें हिंदी का समझाया हुआ ज़्यादा समझ में अच्छे से आता है। तो चलिए बिना देरी के हुए करते हैं स्टार्ट हम हिंदी के साथ स्टार्टिंग से ही। तो narration का मतलब होता है डियर स्टूडेंट्स या फ्रेंड्स, narration का अर्थ है कथन, ठीक है। अगर सिंपल भाषा में कहें तो, और narration को हम और क्या-क्या बोल सकते हैं, स्टेटमेंट भी बोल सकते हैं, एसर्शन भी बोल सकते हैं और डिक्लेरेशन भी बोल सकते हैं। लेकिन ग्रामर में हम लोग इस टर्म को किस रूप में यूज़ करते हैं, narration का ही ओनली हम लोग यूज़ करते हैं। तो इसीलिए हम लोग बार बार narration कहते हैं ताकि हम बिचल भी ना पाएँ। तो ये ऊपर बताया हुआ है। अब देखते हैं हम काइंड्स ऑफ narration. Narration की काइंड्स क्या-क्या होती है। narration दो प्रकार का होता है dear students, narration direct narration और Indirect narration, ठीक है। तो direct narration को क्या होगा, जिसमें किसी व्यक्ति के द्वारा कहे गए स्टेटमेंट या कथन को ज्यों का त्यों प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। जैसे हम किसी की बात अगर कहेंगे तो हम ज्यों के त्यों बोलेंगे तो हम उसको इन्वर्टेड कोमाज में बोलेंगे। ये आपको बताया भी गया होगा जब आप कोई क्वेश्चन भी लिखते थे तो अगर आप किसी की स्टेटमेंट लिखते हो तो उसमें हम इन्वर्टेड कोमाज में उसको ज्यों का त्यों जब लिख, हम किसी की भाषा को या किसी की बात को कहते हैं तो हमें इन्वर्टेड कोमाज में उसको रखना होता है, ठीक है। जैसे अगर हम कहें इस वाक्य में मीरा के द्वारा आ, किया गया स्टेटमेंट है I am late, जैसे Meera said I am late, तो दिए गए वाक्य क्या है, direct narration में है, क्योंकि ये सेम टू सेम लिखा हुआ है, जैसे मीरा ने बोला था ऐसे ही ये लिखा हुआ है। तो Indirect narration को आप समझते हैं हम। अब हम Indirect narration को देख लेते हैं। beginners के लिए, जिनको आता है उनको तो आता ही है, तो beginners के लिए और वैसे भी ये चीज़, ये टॉपिक ऐसा होता है बार बार दोहराना पड़ता है तो हमारा पक्का होता चला जाता है। तो Indirect narration क्या होती है, जिसमें हम किसी व्यक्ति के द्वारा कहे गए स्टेटमेंट को हम अपने शब्दों में प्रस्तुत करते हैं, ठीक है, अपने भाषा में अपने शब्दों में प्रस्तुत करते हैं, या ऐसा कह कहा जाए कि किसी व्यक्ति के द्वारा दिए गए स्टेटमेंट्स का भाव, सार, सारांश अपने शब्दों में प्रस्तुत करते हैं। जैसे Meera said that she was go, तो उस, उसमें तो उसने क्या बताया था कि मीरा ने कहा कि I am late, same to same ही हमने बोला किसमें, direct narration में। लेकिन यहाँ पर हमने उसी चीज़ को अपने शब्दों में बोला। जैसे मीरा सेड, मीरा ने कहा she was late, तो हमें क्या बोलना पड़ेगा कि she was late. Meera ने कहा कि वो लेट है, तो वो लेट है तो हमने सी उसके लिए बोला, वह लेट थी, तो वह लेट थी। अब हमने उसके जो सेंटेंस को, स्टेटमेंट को अपने शब्दों में बोला। तो अब आगे देखते हैं, इस वाक्य में मीरा के द्वारा कही गई बात को हम अपने शब्दों में व्यक्त कर रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम लोगों ने इसमें फ्रेंड्स, इसमें इसका टेंस भी बदल दिया है। आगे इसके रूल्स पढ़ाए जाएंगे तो आप समझ जाएंगे। Narration के संबंध में कुछ आवश्यक जानकारी हम देख लेते हैं। Mohan said to his friends, तो ये क्या है, Mohan said to his friends वाक्य का यह भाग रिपोर्टिंग स्पीच कहलाता है। डियर स्टूडेंट्स या फ्रेंड्स, ये क्या कहलाता है, रिपोर्टिंग स्पीच कहलाता है या रिपोर्टिंग क्लोज भी हम इसको कह सकते हैं। और दूसरा जो स्टेटमेंट होगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम रिपोर्टेड स्पीच या रिपोर्टेड क्लोज हम बोलते हैं या रिपोर्टेड स्टेटमेंट हम बोल सकते हैं, ठीक है। Mohan said to his friends we are lucky, तो ये जो हमारा स्टार्टिंग का भाग है इसको हम क्या बोलते हैं, रिपोर्टिंग स्पीच या रिपोर्टेड, रिपोर्टिंग क्लोज। और दूसरा जो हमारा भाग है, जो हमारा कथन है, उसको हम क्या बोलेंगे, रिपोर्टेड स्पीच या रिपोर्टेड क्लोज या रिपोर्टेड स्टेटमेंट, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा हो गया है। अब हम पॉइंट नंबर टू तो देखते हैं, बी देखते हैं। रिपोर्टिंग स्पीच का प्रयोग वाक्य के शुरू में, वाक्य के अंत में या वाक्य के बीच में हो सकता है। रिपोर्टिंग स्पीच जो होती है हमारी, रिपोर्टिंग स्पीच कौन सी है ये, तो रिपोर्टिंग स्पीच का प्रयोग वाक्य के शुरू में, अंत में और कहीं भी बीच में भी हो सकता है, ठीक है। जैसे the teacher said the school is closed for a month, the teacher said the school is close for a month. तो यहाँ पर तो स्टार्टिंग में हुआ इसका जो रिपोर्टिंग स्पीच का हमारा यूज़। नेक्स्ट हमारा वर्ड है let's go for a walk said she said to her friends. तो यहाँ पर कहाँ हुआ, वाक्य के अंत में, सेंटेंस के अंत में यूज हुआ। नेक्स्ट है हमारा Jane Austen said Mala was a great novelist. तो यहाँ पर क्या देखा हमने कि रिपोर्टिंग स्पीच का हमारा यूज़ बीच में भी हो सकता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं direct narration into indirect narration के हम रूल देखेंगे आगे। तो direct narration से Indirect narration बनाने के लिए कुछ ऐसे रूल्स हैं जो सभी प्रकार के वाक्यों या सेंटेंस पर लागू होते हैं। ऐसे रूल्स को जनरल रूल्स कहा जाता है, ठीक है। ये जनरल रूल्स पांच है जो निम्नलिखित है, तो देख लेते हैं डियर स्टूडेंट्स।
one. Direct narration. Direct narration में हम एक तो इन्वर्टेड कोमास का यूज़ करते हैं, ठीक है, इन्वर्टेड कोमास का यूज़ करते हैं, ये जो कोमा आप देख रहे हैं, और Indirect narration में हम इसको हटा देते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट रूल हो गया। He says I am ready, he says that he is ready. तो यहाँ पर हमने Indirect narration में इस कोमास को हटा दिया, इन्वर्टेड कोमास को, देख लिया आपने। ये हमारा रूल नंबर वन हो गया। Number two, reporting verb present tense या फ्यूचर टेंस हो तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब के टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होता है। प्रेजेंट टेंस या फ्यूचर टेंस में अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब हो तो, ठीक है, रिपोर्टिंग वर्ब ये वाला, ठीक है, अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस या फ्यूचर टेंस में हो तो हम रिपोर्टेड स्पीच में कोई भी चेंज नहीं करते हैं, ठीक है। जैसे हम एग्जाम्पल से समझेंगे, डायरेक्ट है हमारा, she says Rita comes late, तो हमारा क्या है, प्रेजेंट टेंस में है, ये किसमें है, प्रेजेंट टेंस में है। Rita, she says Rita comes late. अब हम इसका Indirect अगर बनाएंगे तो हम इसमें कोई भी चेंज नहीं करेंगे। Rita says, sorry, she says that Rita comes late, तो हमने वर्ब में कोई भी चेंज नहीं किया, जो का त्यों ही हमारा रखा है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं नंबर टू, direct narration का देख लेंगे। Mary, Mary will say Mohan is always right, तो हमारा क्या है, फ्यूचर टेंस में है हमारा ये, ठीक है, और ये प्रेजेंट टेंस में हो गया, तो इसको भी हम कोई भी चेंज नहीं करेंगे। Meera will say that Mohan is always right, Mohan is always right, ये यहाँ दिया हुआ है। तो ये हमने देखा है कि हमने अगर हमारा प्रेजेंट टेंस में फ्यूचर टेंस में रिपोर्टेड स्पीच है तो हम सेम टू सेम लिखेंगे। नेक्स्ट हम देख लेते हैं पॉइंट नंबर थ्री, जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो, जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब के टेंस में हम कुछ परिवर्तन करते हैं जो कि इस तरह से हैं। जैसे अगर प्रेजेंट इंडेफिनेट में को हम, अगर प्रेजेंट इंडेफिनेट को हम पास्ट इंडेफिनेट में बदल देते हैं, जब हमारा रिपोर्टेड स्पीच रिपोर्टिंग वर्ब जो है पास्ट टेंस में है, जैसे ये सेड है, वहाँ पे क्या था, से, ठीक है, तो देख लीजिए आप डियर।
You said I never go there, you said I never go there, तो ये किसमें? पास्ट टेंस में है। तो हम क्या करेंगे, क्या हमने पढ़ा है, प्रेजेंट टेंस को हम लोग पास्ट टेंस में बदल देंगे, ठीक है। I never go there, I never go there. Beginners के लिए मैं पढ़ा रही हूँ, अगर आप पहले से ही परफेक्ट है तो आपके लिए रिवीजन हो जाएगा डियर्स। तो I never go there, I never go there क्या का हम लोग ये क्या है, प्रेजेंट में है, तो हम इसको कैसे चेंज करेंगे अभी देख लेते हैं। You said past tense में, ये तो जो का तो ही रखे थे, that you never went there, तो हमने किसमें टेंस चेंज कर दिया, पास्ट टेंस में चेंज कर दिया, प्रेजेंट को पास्ट टेंस में चेंज कर दिया। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, अगर प्रेजेंट इनडेफिनेट में हो तो पास्ट इम्परफेक्ट में हम लोग यूज़ कर लेते हैं, पास्ट इम्परफेक्ट या कॉन्टीन्यूस में, ठीक है। तो देख लेते हैं हम एग्जाम्पल से इसको समझ लेते हैं। direct narration है, Neeta said I am willing to do it, ठीक है। तो ये क्या है हमारा प्रेजेंट इम्परफेक्ट या कॉन्टीन्यूस टेंस में है, तो हम इसको कैसे चेंज करेंगे, रिपोर्टेड स्पीच हमारी पास्ट में है तो इसीलिए हम चेंज कर रहे हैं। Neeta said that she was willing, she was willing to do it, तो ये हमारा आपका चेंज हुआ है, ये भी हम हमारा आगे रूल है वो हम आपको बता देंगे। तो यहाँ पर हमने क्या किया, आपने देखा कि प्रेजेंट इम्परफेक्ट को हमने पास्ट इम्परफेक्ट या कॉन्टीन्यूस में चेंज कर दिया है। नेक्स्ट रूल हम देख लेते हैं, C, rule number C, present perfect को हम पास्ट परफेक्ट में बदल देते हैं। जैसे Deepu said I have bought a red pen, तो किसमें है, प्रेजेंट परफेक्ट में है, तो इसको हमने चेंज किया, Deepu said that he had bought a red pen, he had bought a red pen. तो ये हमने देखा है कि हमने प्रेजेंट परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट में चेंज कर दिया। रूल नंबर सी हमारा हो गया। अब रूल नंबर डी हम देख लेते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस को हम पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में बदल देते हैं। जैसे Mohan said to me I have been living here for a month. Next हम देख लेंगे Mohan told to me that he had been living there for a month. तो ये कुछ चेंजेस है here there, इनका भी मैं आपको एक चार्ट दिखा दूंगी जो आप आराम से कर लेंगे। तो प्रोनाउन में हम हमें चेंज करना होता है, उसका भी एक रूल है। नेक्स्ट हमारा वर्ड है, जो पॉइंट है, पास्ट इंडेफिनेट को हम किस में चेंज करते हैं डियर स्टूडेंट्स, पास्ट परफेक्ट में। पास्ट इंडेफिनेट को हम पास्ट परफेक्ट में चेंज करते हैं। इसका एग्जाम्पल हम देख लेंगे। You said she wrote a letter. Indirect हम देखेंगे, you said that he had written a letter, he had written a letter. तो हैड के साथ हम थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं, सो हमने हमें ये चेंज करने होंगे। तो पास्ट इंडेफिनेट को हमने किस में किया, पास्ट परफेक्ट टेंस में। नेक्स्ट हम देख लेते हैं आगे हमारा डियर स्टूडेंट्स ये हमारा एक नोट है कि इस तरह की प्रॉब्लम्स एग्ज़ाम्स में दी जाती है जो हमारे कंपटीशन के एग्ज़ाम्स होते हैं। जैसे अगर ये जो क्वेश्चन है, ये dear students SSC clerk grade exam आए में आया हुआ क्वेश्चन है जो 1986 में, ठीक है। तो he told his servant that his work is not satisfactory. तो इसमें डियर स्टूडेंट्स टोल्ड यहाँ पे है, पास्ट में है। पास्ट में जब रिपोर्टिंग वर्ब होती है हमारी तो हमें क्या करना होता है, इसको भी पास्ट में ही करना होगा। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स दी जाती है, इसमें हमें इसको आवाज़ में बदलना होगा, ठीक है, क्योंकि हमारा टोल्ड यूज़ ही हुआ हो रखा है रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है, पास्ट टेंस में, जैसे कि मैंने पहले रूल बताया था। नेक्स्ट है हमारा जो सेंटेंस है हमारा, ये L D S B L D S B exam में आया हुआ क्वेश्चन है जो कि 1990 में आया हुआ क्वेश्चन है। Pressed by his students, the principal suddenly said that I am in no way responsible for the query. तो question number point number two में जो हमारा एक क्वेश्चन है, इसमें हमें क्या चेंज करना होगा Indirect के narration के लिए। इस वाक्य में हमें सी पार्ट में I am के बदले हमें I was, ठीक है, I was का यूज़ करना होगा, क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, टोल्ड है। तो इसमें भी सेम ही है, रिपोर्टिंग वर्ब क्या है हमारी, टोल्ड है, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर इसमें सैड है, ठीक है, तो सैड भी हमारा क्या है, पास्ट टेंस में है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम पास्ट टेंस में इसको यूज़ करेंगे। क्वेश्चन नंबर एफ हम देख लेते हैं। पास्ट इम्परफेक्ट को हम पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में चेंज करते हैं, ठीक है, यानी या आप कह सकते हैं पास्ट कॉन्टिन्यूस को हम पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में चेंज करते हैं। जैसे हमारा direct narration है, Jyoti said they were talking to the principal, ठीक है, तो हमारा ये पास्ट टेंस में है इसीलिए हम चेंज करेंगे एज you know. तो they were talking to the principal, past imperfect में हमारा ये सेंटेंस है या कॉन्टिन्यूस टेंस में आप कह सकते हैं। तो इसको हम कैसे चेंज करेंगे, ज्योति सैड परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में, Jyoti said that they had been, तो हमारे they had been talking to the principal, past perfect continuous का हमने यूज़ किया इसमें। नेक्स्ट हमारा जी पार्ट हो जाता है, जी पॉइंट हो जाता है। इसी प्रकार हम कैन को कुड में चेंज करते हैं डियर स्टूडेंट, सैड को शुड में, विल को वुड में और मे को माइट में हम बदल देते हैं। नेक्स्ट हमारा नोट है पास्ट परफेक्ट या पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस जो के त्यों रहते हैं, ठीक है। और यदि रिपोर्टिंग स्पीच में, यदि रिपोर्टिंग स्पीच में कोई यूनिवर्सल ट्रूथ या हैबिचुअल ट्रूथ हो तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में डियर स्टूडेंट्स कोई भी चेंज नहीं होता है। तो हम हमने क्या देखा कि पास्ट परफेक्ट और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का हम narration नहीं बनाते हैं, वो सेम टू सेम रहते हैं और हम अगर रिपोर्टिंग स्पीच हो तो वो भी हमारी सेम टू सेम ही रहेगी, अगर यूनिवर्सल ट्रूथ हो सॉरी ठीक है, और हमारी हैबिचुअल ट्रूथ हो। जैसे the teacher said the earth moves तो हमारा क्या है अर्थ मूव्स है राउंड इन द सन तो ये तो हमारा अर्थ तो घूमे ही वो क्या है यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो इस तरह से हमारा ये चेंज नहीं होगा, ये जो का त्यों ही रहेगा, चाहे ये पास्ट टेंस में भी क्यों ना हो, ठीक है। तो नेक्स्ट हम एग्जाम्पल देख लेंगे। The teacher said that the earth moves round the sun तो यहाँ पर हमने देखा कि पास्ट टेंस में हमारी ये होने के बाद भी the earth moves round the sun तो ये तो हमने देख लिया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेंगे। Direct narration का my father said the earth is round मेरे पापा ने कहा तो ये सैड होते हुए भी हमने पास्ट टेंस में होते हुए भी, क्योंकि ये यूनिवर्सल ट्रूथ है अर्थ राउंड है तो है ही, ठीक है तो हमारा जो का त्यों रहेगा। My father said that the earth is round तो नेक्स्ट हम पॉइंट नंबर फोर देख लेते हैं। रिपोर्टेड स्पीच के प्रोनाउन में, जो मैंने बोला था ना कि प्रोनाउंस में भी चेंज होते हैं प्रोनाउंस में भी परिवर्तन होते हैं। ये परिवर्तन निम्नलिखित नियम, इसके नियम होते हैं S O N one two three इसका मतलब है dear students first person subject के अनुसार सेकंड पर्सन जो फ़र्स्ट पर्सन होता है हमारा फ़र्स्ट पर्सन क्या होता है? आई वी फ़र्स्ट पर्सन क्या है हमारे? आई वी तो वो हमारे सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होते हैं और सेकंड पर्सन हमारा ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है थर्ड पर्सन हमारा नो चेंज कोई भी चेंज नहीं होता है, इसको हम आगे भी समझेंगे डियर स्टूडेंट्स जैसे direct narration she said to me I am right but you are wrong तो Indirect में हम कैसे चेंज करेंगे? She told me she told me that she was right but I was wrong तो सी तो ये हमारा क्या है? फ़र्स्ट पर्सन है तो फ़र्स्ट पर्सन को हम कैसे चेंज करेंगे? किसके अकॉर्डिंग चेंज करेंगे? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे। तो फ़र्स्ट पर्सन सब्जेक्ट क्या है हमारा सेंटेंस का? इसका रिपोर्टिंग वर्ब का रिपोर्टिंग स्पीच का तो हमारा क्या है? सी तो इसी को हम इसी के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे। तो हमारा हम सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग एस ओ एन यानी कि फ़र्स्ट पर्सन एस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा सेकंड पर्सन हमारा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा और थर्ड पर्सन में हमारा no change S O N इसी का मतलब है। तो हमने आगे देख लेंगे हम। तो हमने हमारा ये आई हमने फ़र्स्ट पर्सन को किससे किसके अकॉर्डिंग चेंज किया? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ठीक है? तो आई फ़र्स्ट पर्सन जो सब्जेक्ट सी के अनुसार बदलकर हमने सी हो गया और you second person इसी सेंटेंस में हम देख लेंगे यू तो यू क्या है? सेकंड पर्सन है। तो उसको हमने ऑब्जेक्ट मी के अकॉर्डिंग मी क्या है?
मी का मतलब मी हमारा जो सब्जेक्टिव वो सॉरी फ़र्स्ट पर्सन का ऑब्जेक्टिव केस है तो उसके अकॉर्डिंग हमने चेंज किया इसको आई में। यहाँ पे क्या होना था? सब्जेक्टिव केस चाहिए था तो इसलिए हमने यहाँ पर आई का यूज़ किया, ठीक है? तो यहाँ पर हमने क्या चेंज किया? हमने देखा यू को किस, कैसे चेंज किया हमने? ऑब्जेक्टिव केस के अकॉर्डिंग, ठीक है? यहाँ पर ऑब्जेक्ट था, इसी के अकॉर्डिंग हमने चेंज किया एस ओ एन तो आगे हम देख लेते हैं। You said to me he is handsome तो इसको हम कैसे चेंज करेंगे? ये क्या है हमारा? थर्ड पर्सन ये क्या है हमारा? थर्ड पर्सन तो इसको हम कोई भी चेंज नहीं करेंगे। जैसे हमने देखा था एस ओ एन इसमें एन का मतलब क्या है? नो चेंज तो Indirect में हम देखेंगे you told me that he was handsome तो ही को हमने जो का त्यो ही रख दिया, बाकी जो हमने चेंज करने थे प्रेजेंट को हम पास्ट में चेंज कर देते हैं, वो हमने चेंज रखे हैं, ठीक है? तो ये इसमें बताया हुआ है। आगे हम देखते हैं, यदि यूनिवर्सल ट्रूथ के लिए वी का प्रयोग हो तो इस वी को Indirect narration में नहीं बदला जाता, अगर यूनिवर्सल ट्रूथ की बात कर रहे हैं। जैसे we said we can not live without air तो यूनिवर्सल ट्रूथ है, ये तो जो सही बात है कि आ, क्या है कि हम तो एयर के बिना रह ही नहीं सकते। तो they said that we तो वी हमारा चेंज नहीं होगा अगर यूनिवर्सल ट्रूथ की बात है तो। We can not live without air जैसे आपने देखा कि यूनिवर्सल ट्रूथ में भी हम लोग प्रोनाउन चेंज कर लेते हैं, लेकिन हम ऐसी स्थिति में हम प्रोनाउन को भी चेंज नहीं करेंगे। वी का हमारा जो का त्यों ही रहेगा। कुछ चेंजेस होते हैं जो हमें ये इसी इसी पर प्रॉब्लम्स दी जाती है डियर। जैसे आगे आगे हम देखते हैं सी पॉइंट इसका देख लेते हैं। यदि कोई मैगजीन, न्यूज़पेपर आदि अपने लिए वी, अवर, अस आदि का प्रयोग करता है तो Indirect narration में इन्हें क्रमशः इट, इट्स या इट में बदल दिया जाता है। किसको? मैगजीन और न्यूज़पेपर यदि अपने लिए वी को वी को हम लोग इट का यूज़ कर लेंगे। अगर मैगजीन और न्यूज़पेपर अपने लिए वी का यूज़ कर रहा है, अवर का और अस का, तो हम लोग इसको कैसे चेंज करेंगे? क्रम से है, क्रम के अकॉर्डिंग अब वी को इट में, अवर को इट्स में और it you अस को इट में हम यूज़ करेंगे, चेंज करेंगे फ्रेंड्स। जैसे एग्जाम्पल से हम समझेंगे, द टाइम्स ऑफ इंडिया क्या है, न्यूज़पेपर का नाम है। We are trying our best to keep you well informed. तो यहाँ पर हमने देखा चेंज हम देखेंगे इसमें, the Times of India says, says हमारा वैसे भी हमारा प्रेजेंट में है, तो सेज that it, तो हमने वी का क्या कर दिया, न्यूज़पेपर और मैगजीन की बात हो रही है, वी को हमने इट में यूज़ कर दिया, ठीक है। इज़ ट्राइंग इट्स, अवर को हमने इट्स में यूज़ कर चेंज कर दिया, best to keep us up us well informed, ठीक है। तो ये हमने देखा। नेक्स्ट हम पॉइंट नंबर डी देख लेते हैं। यदि रिपोर्टिंग वर्ब में ऑब्जेक्ट का प्रयोग नहीं हो तथा रिपोर्टेड स्पीच में यू का प्रयोग हो। यदि रिपोर्टिंग वर्ब में ऑब्जेक्ट का प्रयोग नहीं है और रिपोर्टेड स्पीच में यू का प्रयोग है तो हम यू को आवश्यकता अनुसार थर्ड पर्सन या फर्स्ट पर्सन में बदल सकते हैं। एग्जाम्पल के रूप में हम समझेंगे, जैसे she said you are guilty, you she said you are guilty, she said, तो इसमें क्या है कि हमारा ऑब्जेक्ट नहीं है, सी सैड यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्ट तो नहीं दे रखा है, तो इसको हम क्या चेंज करेंगे, अपने आप ही हम लोग ही में चेंज कर लेंगे। ठीक है, तो अपने आप ही हम लोग थर्ड पर्सन में इसको चेंज कर लेंगे या फर्स्ट पर्सन में भी हम चेंज कर सकते हैं। He was guilty या हम कह सकते हैं I am guilty, I I was guilty. ठीक है, तो ये भी हम कह सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं she said you are all guilty, तो इसको हम चेंज करेंगे, थर्ड पर्सन में चेंज करेंगे, यू आर ऑल, क्योंकि ये प्लूरल है, आर का यूज़ है यहाँ पर, प्लूरल है, तो हम लोग क्या करेंगे, यू आर ऑल दिया हुआ, इससे हमें प्लूरल का पता चलेगा। वैसे यू तो यू ही होता है सिंगुलर के लिए भी और प्लूरल के लिए भी, लेकिन ऑल है क्योंकि इससे हमें पता चल गया कि जो सामने है वो ज़्यादा है, तो हमने दे का यूज़ यहाँ पर कर लिया। क्या है, थर्ड पर्सन है, दे भी क्या है हमारा, थर्ड पर्सन है। They were were all guilty. Next हमारा एग्जाम्पल है she said you are guilty, तो इसमें हमने अपने आवश्यकता अनुसार जैसे ऊपर बताया है थर्ड पर्सन और फर्स्ट पर्सन में चेंज सकते हैं, I was guilty. Next हमारा है he said you are all guilty, तो यहाँ पर भी हम लोग अपनी आवश्यकता अनुसार ऑल है तो हम वी का भी यूज़ कर सकते हैं, we were all guilty. तो ये हमारा हो जाता है। अब हम पॉइंट नंबर फाइव हम देख लेते हैं। Indirect narration में जब रिपोर्टेड स्पीच में प्रेजेंट टेंस को पास्ट टेंस में बदल प्रेजेंट टेंस को पास्ट टेंस में बदला जाता है तो शब्दों में भी कुछ परिवर्तन होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि कुछ चेंजेस होते हैं, वो हम आगे बताएंगे। अगर रिपोर्टेड स्पीच में प्रेजेंट टेंस में को, को टेंस पास्ट टेंस में जब हम बदलते हैं तो अगर रिपोर्टेड स्पीच में हमारे नाउ है तो हम उसको then में चेंज करेंगे, दिस है तो उसको दैट में, कम है तो उसको गो में, टुडे है तो उसको that day में। हिंदी भी आप देख लीजिए, इसीलिए मैं हिंदी की ये वीडियो लाई हूँ। दीज को दोज में, हियर को देयर में, देंस को हैंस को देंस में, दस को सो में, टू नाइट को that night में, टुमारो को that the next day में या ऑन the मोरो में, और नेक्स्ट डे को द फॉलोइंग डे में, लास्ट नाइट को द प्रीवियस नाइट में, एगो को बिफोर में हम लोग चेंज करेंगे। अब नोट दिए हुए हैं इसमें कि अगर कि this, here, now, today, come आदि का प्रयोग यदि उस वस्तु, जगह, समय आदि के लिए हो तो स्पीकर के साथ उस समय हो जब वह ये प्रॉब्लम दी हुई है। The lady said that she should be away from home tomorrow as Malti's friend would come to visit Mumbai. तो यहाँ पर हमारा जो टुमारो है, आगे देख लेंगे हम। इस वाक्य में सी पार्ट में टुमारो के बदले हमें टू the मोरो या द नेक्स्ट डे का प्रयोग करना होगा, क्योंकि टुमारो को हम ऑन the मोरो या द नेक्स्ट डे में बदल दिया जाता है, ठीक है। तो आगे देख लेंगे। जैसे Mary said, Mary, Meera said I am responsible for it. तो Deepak said to Meena you are punctuate. तो रूल्स देखेंगे हम। सैड, सैड को सैड ही, सैड तो सैड ही रहता है, लेकिन observed, remarked, pointed, asserted, declared, proclaimed आदि में हम इसको बदल देते हैं। तो ये हमारे रूल्स है असर्टिव सेंटेंस को चेंज करने के, ठीक है, इसको असर्टिव सेंटेंस को चेंज करने के। तो हम देख लेंगे। तो हम क्या करेंगे ऐसे सेंटेंस में, जो हमारा इसी के अकॉर्डिंग जो सेंटेंस है हमारा, उसी के अकॉर्डिंग हम इस सैड को हम किस किस में चेंज करते हैं, observed, remarked, pointed out, asserted, declared और प्रोक्लेम्ड में हम बदल देते हैं। जैसे सैड टू को सैड टू तो सैड टू रह सकता है, या टोल्ड, इन्फॉर्म्ड, रिपोर्टेड टू में हम इसको चेंज कर भी सकते हैं, ठीक है। आगे देखेंगे, नोट है एक, बगैर ऑब्जेक्ट का, बगैर, बगैर ऑब्जेक्ट का टोल्ड का प्रयोग नहीं हो सकता, ठीक है। अगर किसी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट ही नहीं है, जैसे सेड टू के आगे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, तो हम लोग टोल्ड का यूज़ नहीं करेंगे, कर सकते हैं, क्योंकि टेल एक, टेल क्या है, एक इंट्रांजिटिव वर्ब है, जिसका प्रयोग हम बगैर ऑब्जेक्ट के नहीं करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देख लेंगे हैं, जैसे he told that he was hungry, तो यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। ए पार्ट में टोल्ड का प्रयोग यहाँ पर गलत है, क्योंकि इसमें ऑब्जेक्ट नहीं है। टोल्ड के बदले हमें सैड का यहाँ पर यूज़ करना होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है। तो सैड को हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन टोल्ड को हम यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये क्या है, इंट्रांजिटिव वर्ब है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, फिर यदि हम सैड, यदि फिर सैड के बदले हमें बगैर टू के ऑब्जेक्ट का प्रयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। अगर सैड में अगर टू नहीं है तो हम ऑब्जेक्ट का यूज़ ऐसे ही नहीं कर सकते हैं, क्योंकि सैड के बाद सीधा ऑब्जेक्ट का प्रयोग कर भी कर कर भी हमें प्रॉब्लम दी जाती है। इस कंपटीशन की बात करें हैं, she said me that she liked that young man, तो यहाँ पे क्या कर दिया, बिना टू के ही ऑब्जेक्ट दे दिया। तो यहाँ पर हमें प्रॉब्लम इसमें फेस करनी होती है। जैसे सी सैड टू के का प्रयोग हमें यहाँ पर करना पड़ेगा, क्योंकि सैड मी के बदले हमें सैड टू मी का यहाँ पर यूज़ करेक्ट होगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, या हम सैड के बदले टोल्ड का प्रयोग कर सकते हैं इसमें, ठीक है। सी टोल्ड मी का भी यूज़ कर सकते हैं हम, ठीक है, और आवश्यकता अनुसार दैट का यूज़ कर लेंगे। नेक्स्ट हम इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर हम दैट का यूज़ कर लेते हैं, जैसे कि हमने देख लिया है। और रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब टेंस के आवश्यकता अनुसार हम चेंज कर लेते हैं। ऊपर हमने देख लेते हैं कि कौन से को किसमें चेंज करना है टेंस को। फुल स्टॉप का प्रयोग हम किया जाता है इसमें Indirect narration में। और इन नियमों का पालन करने पर उपयुक्त सेंटेंस को के Indirect narration निम्नलिखित होंगे। जैसे ऊपर वाले सेंटेंस है ये, जैसे Meera said that she was responsible for it, तो ये हमने ऊपर वाला सेंटेंस जो हमने देखा था, Meera said to Meena that she was punctual, तो दीपक सॉरी दीपक टोल्ड मीना, इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं, Deepak told Meena that she was punctual. To का हम इसमें टोल्ड में यूज़ नहीं करेंगे। तो indirect narration of interrogative sentence, interrogative sentence का Indirect narration हम देखेंगे। तो आई थिंक वीडियो भी हमारा लंबा हो गया है, इसको हम नेक्स्ट पार्ट में लेकर आते हैं, ठीक है। तो तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone, have a nice day. If you like my video please like and subscribe my channel.